हेलो गाइस कैसे हैं आप सब अमीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे आज मैं आप बनाना स्टका आ रही हूँ कपड़े से फ्लावर बाव बनाना तो चलेंजी अपना काम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले यह मैंने फैबरिक ले ली है कपड़े की लंबाई मैंने 13 इंच उसी के साथ मैंने बुक्रम की लंबाई 13 इंच रखी है कपड़े की चौड़ाई मैंने 7.5 इंच रखी है बुक्रम की चौड़ाई मैंने 3 इंच रखी है प्रेस की मदसे मैं इसको कपड़े पर चिपका लूँगी उसके बाद मैं इसको डबल फोल्ड करके किनारी पर स्ला स्लाइ लगाने के बाद मैं इसके उपर प्रेस लगाओंगे, आपने दर्मियान में सेसा खोलके इसके उपर प्रेस लगानी है, ताकि इसमें निशने साइ, उसके बाद मैं इसको सीधी साइट पर फोल्ड कर दूंगे हाथू के मदद से, सीधी साइट पर फोल्ड करने के बाद आपने इसके उपर प्रेस लगानी है ये प्रेस लगाने के बाद आपने इस तरह इसको फोल्ड करने और इसके उपर स्लाई लगानी है स्लाय लगाने के board आपने च्छिश ने लगए है इसके उपर भी प्रेस लगाना है ताकर नेटनस आए प्रेस लगाने केबद आपने इसको सिदे फोल्ड कर लेना ये मैंने एक और पटी कटिंग कर ली है इसके लंबाई मैंने 20 इंच और चोड़ाई मैंने 4 इंच रख ली है इस तरह मैंने एक छोड़ा सा और पीस कटिंग कर ली है इसके लंबाई 3 इंच और चोड़ाई 2 इंच रखी है अब मैं इसके साइड पे तिरच्छा निशान लग और लाइन लगा लोगी इसके उपर लाइन के लिए दरम्यान से छोड़ूँ गी क्योंकि हमें जब सीधा फोल्ड करेंगे असानी हो अब इसके उपर मैं स्लाइ लगाऊंगी जो लाइन की है यह मैंने स्लाई लगा दिया इसको अब इसके साइट पर एक्स्ट्रा कपड़ा है मैं इसको कटिंग कर दूँगी कि इस में निटनेस आएगी और इसको सीधी साइट पर फोल्ड कर लूँगी उसके बाद मैं पटी पर प्रेस लगा दूँगी उसके बाद मैं छोटी पटी त्यार करूँगी इसको वान साइट पर फोल्ड करूँगी फिर दूस्टी साइट पर फिर डबल फोल्ड करके प्रेस लगा लूँगी उसके बाद मैं इसको चुनर्स टालूँगी ऐसे हाथ से और सुई की मदद से इसको टांक का लगाऊंगी ऐसे धागत को उसके बाद रोल कर देना है ताकि ये बिल्कुल टाइट हो जाए दूसरी पटी को भी हम तरम्याद से जुनर्स टाल के फूल के साथ टैच करेंगे सुई की मदद से उसके बाद हम चोटी पटी को इसके उपर टैच करेंगे चोटी पटी का जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा कटिंग कर देंगे अब इसको सुई के मदद से टांक कर लगा देंगे जार होने के बाद हमारे पास कुछ यू शेप आईए अब एक और बफ बनाना सिकाऊंगी मैं आपको कपड़े से उसके लिए मैंने कपड़ा ले लिए है जिसके चुड़ाई मैंने एट इंच और लंबाई मैंने थर्टीन इंच रखी है उसके बाद मैं इसको डबल फोल्ड करूंगी और उपर वाल साइट पे सलाई लगाओंगी स्लाई लगाने के बाद मैं इसके उपर प्रेस लगा दूँगी सीधी साइट पर फोल्ड कर लूँगी उसके बाद मैं इसको प्रेस लगा दूँगी उसके बाद मैं इसको डबल फोल्ड करूँगी और उपर वाल साइट पर स्लाई लगाँगी इसलाई लगाने के बाद मैं इसको प्रेस लगाऊंगी जहां पर स्लाई लगाई है और सिधा फोल्ड कर लूँगी उसके बाद मैं अपनी छोटी पटी त्यार करूँगी जिसकी लंबाई मैंने थ्री इंच और टू इंच रखी है एक पहली साइट फोल्ड कर गरूंगी फिर सेकंड साइट पाल करके फिर एबबल फोल्ड करके उपkay अपर से प्रेस लगा दोंगी उसके बाद मैं इसपर प्छुटी पटी लगानी है जो चोटी पटी कर दोगर एक्स्टर स्ट करके टाइट कर दोंगी हुसके बाद आपने की पड़े चोटी पती लगानी है जो चोटी पती का a extra कप्ड़ा Boulevard स्कों आपर से कटिंग कर लेना और सुही के मेंद से टांक कर लेना है और फार rural एध कर लेना है अगर पसान देए तो चैनल का जरूर सब्सक्राइब कीजिए का फिल वक्त के लिए अला हाफिज